दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube मंच पर। चलिए हम आपको एक कहानी सुनाते हैं। कहानी का शीर्षक है सृष्टि का निर्माण। दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको कहानी में ले चलें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक एवं सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी सृष्टि का निर्माण। उत्तराखंड में प्रचलित पौराणिक गाथा के अनुसार पृथ्वी में सर्वप्रथम निरंकार विद्यमान था। उनके द्वारा सोनी और जम्बू गरुड़ की उत्पत्ति के पश्चात ही सृष्टि की रचना मानी गई है। आइए जानें उत्तराखंड के लोगों के बीच सृष्टि के निर्माण के बारे में कौन सी कहानी प्रचलित है। सृष्टि के आरंभ में न धरती थी, न आकाश और न पानी था, बल्कि केवल निरंकार था। पार्वती जी ने एकाकीपन से ऊबकर संसार की रचना के लिए शिव जी से याचना की। निरंकार ने अपनी दाईं जांघ मलकर मैल से गरुणी उत्पन्न की और बाईं जांघ मलकर एक गरुण। गरुणी का नाम सोनी और गरुण का नाम जम्बू था। गुरु को आश्चर्य हुआ कि मुझे तो मानव पैदा करने चाहिए थे, ये गरुणी गरुण कैसे पैदा हो गए। गरुण ने यौवन प्राप्त पर गरुणी से विवाह का प्रस्ताव रखा। गरुणी ने उसको डांटा और कहा, हम तो भाई बहन हैं और तुम देखने में भी भद्दे हो। गरुण रो पड़ा। उसे देखकर गरुणी का हृदय <clears throat> द्रवित हो गया। उसने गरुण के नेत्रों से निकले आंसू पी लिए। फलतः वह गर्भवती हो गई। गरुण दुखी होकर कैलाश छोड़कर कहीं दूर चला गया। गरुणी का गर्भ विकसित होता गया। वह गरुण को ढूंढने लगी। गरुण मिला, किंतु गरुणी से रूठा रहा। अंत में अनुनय विनय से मान गया। दोनों कैलाश पर लौट आए। गरुणी को अंडा देने का कोई स्थान न मिला। वह बोली, मैं अंडा कहाँ दूं? गरुण ने पंख पसार दिए। गरुणी ने जैसे ही अंडा दिया वह गिरकर फूट गया। नीचे के भाग से पृथ्वी और ऊपर के भाग से आकाश बना। अंडे की सफेदी से समुद्र और जर्दी से जमीन माना जाता है। इस प्रकार निरंकार से सृष्टि की रचना की गई। दोस्तों, यह कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो कहानी को आप अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर करें। मिलते हैं कल एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।